चलिए सुनिए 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 सुनिए, क्लास को स्टार्ट करते हैं। हाँ तो सत्रह साल का ये था और ये कभी अपने जीवन में ना किसी महिला को देखा और ना कभी क्या नहीं देखा, शराब देखा। इसी बीच ये जो दिल्ली का कोतवाल फखरुद्दीन है, इसी का दामाद था। हुआ ये कि फखरुद्दीन का दामाद था जिसका नाम था निजामुद्दीन। अरे क्या नाम था? निजामुद्दीन। ये जो निजामुद्दीन है और फखरुद्दीन, ये दोनों मिलके ससुर और दामाद दोनों मिलके चाह रहा था दिल्ली का गद्दी हम ही हथिया ले। अब चाह रहा था, सोचा ऐसे नहीं होगा, सबसे पहले पद को प्राप्त करेंगे ना, बड़ा बड़ा पद को, तब ना होगा। हुआ क्या, फखरुद्दीन का दामाद जो था, दामाद नहीं दामाद, जिसका बहुत इज्जत होता है, है कि ना? हाँ, भाग के शादी कीजिएगा तब न, ऐसे अच्छे से कीजिएगा तब इज्जत होता है, ठीक है। चलिए, वो भी कुछ दिन तक होता है, उसके बाद नहीं होता है। तो निजामुद्दीन, ये क्या हुआ, निजामुद्दीन एक पहले कहानी रचा पूरा, बोला इससे कोई भी पद नहीं प्राप्त कर सकते हैं इस सीधा इंसान से, कैकूबाद से। और कैकूबाद के बारे में सब जानता था, कभी ना महिला का चेहरा देखा ना कभी शराब पिया। जाके दोस्ती किया फखरुद्दीन का दामाद निजामुद्दीन जो है, दोस्ती किया कैकूबाद। बोला क्या कैकूबाद से दोस्ती किया निजामुद्दीन, ठीक है। और रोज निजामुद्दीन कैकूबाद बैठे और निजामुद्दीन जान जान के बोले ये कैसी लग रही है, देखो तो ये क्या अच्छी लग रही है। बोला नहीं जानता है। फिर बोला ठीक है। उसके बाद ये दोस्त जो था निजामुद्दीन, जो साथ रहता था सुल्तान का, एक दिन ठेका पे ले गया, बोला बैठो, पियो पियो पियो। बोला नहीं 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 पिएंगे। अरे पियो ना, कुछ नहीं होता है। पहला बार में जब दोस्त बोलता है ना, बोला थोड़ा सा लो ना, कुछ थोड़ी होता है। अरे होता है नहीं। अब पहले क्या, कम से कम दस बार पहले अपना पैसा का क्या, अरे हाँ या ना, एकदम कहानी सुनते रहना है, कहानी सुनिएगा। ये निजामुद्दीन रोज कैकूबाद को बिगाड़ने का कोशिश कर रहा था। निजामुद्दीन कैकूबाद को रोज बिगाड़ने का कोशिश कर रहा था। कभी विस्की लेके पहुंच जाए, कभी रम लेके पहुंच जाए, कभी बियर लेके पहुंच जाए, सब चीज लेके पहुंच जाए।
लेकिन कैकूबाद बोलता था एकदम एकदम नहीं। बोला ये ऐसे इसका मन नहीं पिघलेगा। इसको रोज घुमाने ले जाता था, जहां सुंदर सुंदर लड़की होती थी रोज पार्क में ले जाता था। देखो देखो देखो, रोज बिगाड़ने का कोशिश किया किसको? अब पचास दिन ले गया, इक्यावन दिन तो आपको बात मानने पड़ेगा। रोज बोल रहे नहीं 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 पिएंगे नहीं पिएंगे नहीं पिएंगे, और इसी में तो बिगड़ता है। एक दिन का ही खेला होता है, एक दिन इसको पिला दिया गया, दो पैक जीवन का लगा लिया कौन, और दो पैक कैकूबाद लगाया जीवन का। उसके बाद बोला अब मौका है इसको और बिगाड़ने का। जान जान के महिला के पास ले जाए, पिला पिला के कौन? निजामुद्दीन। अरे कौन? कैकूबाद को रोज पिलाए। उसके बाद कैकूबाद को हो गया आदत, धीरे धीरे करते करते फिर निजामुद्दीन को बुलाए कौन अब? कैकूबाद कहाँ है निजामुद्दीन, चलो ना उस दिन जहां गए थे, आज मेरे तरफ से। और जानते हैं पूरा भोग विलास एकदम नशेरी बना दिया कैकूबाद को। कौन? पूरा नशेरी बना दिया, अपने मन से भी पीने लगा कौन? कैकूबाद। निजामुद्दीन जान जान के अब नहीं आए। ये सब दोस्त का आदत होता है, चार दिन आदत लगाएगा, छठा दिन अपने गोल, अब पिलाओ तुम, उतना दिन पिलाए ना। यही आदत हो गया था, किसको बिगाड़ दिया? ये सब बात जनता को पता चलने लगा कि सुल्तान बहुत बड़ा भोग विलास प्रवृत्ति का इंसान हो गया, जो सत्रह साल में कभी शराब और कभी महिला को देखा नहीं था, अब रोज शराब पीता है और रोज महिला को अपने पास रखता है। कैकूबाद। अरे कौन? ये सब बात पता चला इसका बाबूजी को, किसको? बुगरा खां को पता चला। अब मजा आया, आप पता चला बाप का दर्द क्या होता है। जब बोल रहा था बलबन आ जाओ, उसको दर्द नहीं समझा। जब पता चला कैकूबाद पूरा भोग विलास में लीन हो चुका है, तब इसका पिता को खराब लगा। पिता कई बार इसको कहा कि तुम सुधरो सुधरो सुधरो, नहीं सुधरा। एक दिन क्या हुआ, निजामुद्दीन खूब पिला दिया कैकूबाद को और नायब ए मामलिकात पद को नियुक्त कर दिया। किसको? निजामुद्दीन को। कौन सा पद मिल गया? नायब का पद। सॉरी नायब बोल रहे हैं, वजीर का पद मिल गया। एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट एक मिनट।
हाँ ठीक है, नायब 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 होगा, मामलिकात ने नायब का एक पद था, नायब का एक पद था, उसी पे नियुक्त कर दिया निजामुद्दीन को। किसको? एकदम पूरा नशा का एकदम धूत दे के। यही सब बात इसका पिता को पता चला, बुगरा खां को। तब बोला, ये तुम क्या कर रहा है बेटा? जब इतने तुमको परवाह था, जब बलबन बुलाया था तुमको, तो गद्दी पे बैठ जाता, ये दिन देखने नहीं पड़ता। लेकिन जब तुमको बाप बुलाया था, बलबन जब बुलाया था दिल्ली पे संभालो, तो तुम भाग गया। और आज दिल्ली मिलने के लिए आ रहा है बुगरा खां। और याद रखना है, अयोध्या में बुगरा खां और इसका मुलाकात हुआ कैकूबाद का। तब समझाया बाप, बुगरा खां समझाया, तुम क्या कर रहे हो बेटे, तुम कितना सुधरा हुआ था और तुम क्या करने लगा? बोला पापा मुझसे गलती हो गया, हम क्या करें नहीं करें समझ में नहीं आ रहा है। बहुत ज्यादा अपमान हो चुका था कैकूबाद का। लेकिन इसी बीच अपने पिता बुगरा खां के कहने पे कैकूबाद कुछ सम, कैकूबाद कुछ काम किया। बुगरा खां समझाया, बेटा छोड़ दो ये सब लत, राजा बनो, सुल्तान बनो, इस पद का महत्व समझो। तब जाके कैकूबाद का आंख खुला। तब कैकूबाद फोन किया, हेलो कहाँ है रे निजामुद्दीन, चलेगा क्या? आज मेरे तरफ से है, आज मेरे तरफ से है, और सबको लेके। क्या किया उस दिन, कैकूबाद एक तरफ बैठा और निजामुद्दीन एक तरफ बैठा। ये कैकूबाद है और ये निजामुद्दीन है। और कैकूबाद उस दिन पैक बना रहा था, अपने कम पैक मार रहा था, निजामुद्दीन को ज्यादा पैक दे रहा था। अपने कम निजामुद्दीन को, कैकूबाद कम निजामुद्दीन को, हाँ इतना पिला दिया, इतना पिला दिया। लास्ट पैक जब बोला अब लास्ट पैक चेस किया जाए, उसमें जहर मिला दिया। कौन? कैकूबाद। कौन मिला दिया? जहर मिला दिया शराब में। और निजामुद्दीन को जहर मिला दिया था शराब में, अब पिला दिया। निजामुद्दीन क्या हो गया? निजामुद्दीन क्या हो गया? निजामुद्दीन मर गया। और निजामुद्दीन का कथा कहानी समाप्त हो गया। निजामुद्दीन का कथा कहानी क्या हो गया? समाप्त हो गया। इस तरीके से कैकूबाद राजा बन गया, सुल्तान स्वतंत्र बन गया। लेकिन फिर चेंज, फिर चेंज हुआ क्या? अब ध्यान से पहले इतना पॉइंट को हमको लिखने दीजिए, इतना पॉइंट को लिखने दीजिए। लेकिन अभी दिन खराब और होने वाला कैकुबाद का। फखरुद्दीन को भी मार दिया गया, हाँ सबको। दामाद निजामुद्दीन, फखरुद्दीन का दामाद निजामुद्दीन ने कैकुबाद को, कैकुबाद को भोग विलास, भोग विलास व नशा का आदत दिलवाया और इतना दिलवा दिया, इतना दिलवाया कि कैकुबाद जो है ना परेशान हो गया इस चीज से छुटकारा पाने के लिए। फिर क्या हुआ, दिलवाया। फिर कैकुबाद का पिता, हाँ फिर लिख देते एक पॉइंट और कि नशा की, शांत रहेगा, नशा की आदत दिलवाकर, दिलवाकर, ठीक है, कैकुबाद से, कैकुबाद से नायब का पद प्राप्त किया। तो नायब का पद कौन प्राप्त कर लिया? लेकिन इसी बीच क्या होता है, कैकुबाद के पिता, कैकुबाद के पिता बुगरा खां, बलबन था, बुग, कैकुबाद के पिता बुगरा खां ने, कौन आपका? हाँ बुगरा खां ने अयोध्या, हाँ, लिख देते हैं कैकुबाद से, शांत रहिए, हल्ला मत कीजिए, बहुत हल्ला हो रहा आज क्लास में। कैकुबाद से, कैकुबाद से पिता बुगरा खां ने अयोध्या में मुलाकात हुआ, जहां, जहां कैकुबाद को, जहां कैकुबाद को क्या किया गया, समझाया गया कि बेटा तुम क्या कर रहे हो। और फिर, फिर हुआ यही कि कैकुबाद ने पिता के कहने पे, पिता के समझाने पर, पिता के समझाने पर कैकुबाद ने, कैकुबाद ने जहर देकर, जहर देकर निजामुद्दीन, जहर देकर निजामुद्दीन को मार डाला। निजामुद्दीन को क्या किया? मार डाला। और फिर क्या हुआ कहानी आगे, इसी के बाद कहानी अब मजा आता। और फिलहाल पानी पी लेने दीजिए।
ध्यान दीजिए, हुआ ये, अब कैकूबाद स्वतंत्र हो गया। कैकूबाद क्या किया? कैकूबाद नहीं, एक दिल्ली के पास एक किलू किलूगढ़ी किलूगढ़ी एक स्थान है दिल्ली के यमुना नदी के किनारे, एक नया क्षेत्र किलूगढ़ी नामक एक क्या बोलते हैं महल को विकसित किया। ठीक है, लिख देते हैं कि कैकूबाद ने कैकूबाद ने दिल्ली में यमुना नदी के किनारे, कौन सा नदी के किनारे? नदी के किनारे किलूगढ़ी, ठीक है, नामक महल, ठीक है, एक मिनट रुक जाइएगा। हाँ, नया क्षेत्र किलूगढ़ी नामक नया क्षेत्र विकसित किया और यही इसी में क्या होने वाला भी बताने वाले, विकसित किया तथा यही शहर ए नौ, क्या बोले, शहर ए नौ नामक महल बनाया, यही देखिएगा, और तथा यही यहीं पर शहर ए नौ, बहुत मजा आएगा अभी, महल बना, महल बनवाया। लाल महल बलबन का था, लेकिन कैकूबाद उस महल में बहुत ज्यादा षड्यंत्र चलता था, इसलिए वो महल से निकल के किलूगढ़ी, किलूगढ़ी एक यमुना नदी के किनारे ही है, ये क्षेत्र को विकसित किया और एक अपना नया महल बनवाया और यही महल में रहने लगा था। यही महल में क्या करने लगा? रहने लगा। अब क्या होता घटना सुनिए। यही जो कैकूबाद है ना, यही जो कैकूबाद है, कैकूबाद ने एक व्यक्ति था जिसका नाम था फिरोज खिलजी। नाम आ नाम आ चुका है, क्या नाम है? एकदम सुनिएगा, फिरोज खिलजी। ये एक व्यक्ति था जो धीरे धीरे अपनी क्षमता को बढ़ा रहा था और ये फिरोज खिलजी को पता था कि अब बलबन वंश के उत्तराधिकार में उतना ज्यादा पावर नहीं है, इसको पता था। और कैकूबाद ने इसी फिरोज खिलजी को एक पद दिया जिसका नाम था आरिज ए ममालिक। एक अच्छा पद था, एक मंत्री का पद था जो हम लोग प्रशासन में पढ़ने वाले हैं। आरिज ए ममालिक के पद पे इसको नियुक्त किया, इसको मंत्री परिषद में शामिल किया। और इसी बीच घटना ये घटा कि कैकूबाद को लकवा मार दिया।
कैकुबाद को क्या मार दिया? लकवा मार दिया। ये बेचारा जो महल में था, शहर ए नौ महल, जो किलू गढ़ी में था, यमुना नदी के किनारे था, यहीं पे इसको जो महल में कमरा में था सुला दिया गया। लकवा मारने के उपरांत एकदम पैरालिसिस था, एकदम सोए रहता था, खाना दिया, खाया, चुपचाप। इसी बीच हुआ यही, ये फिरोज खिलजी सब बात देख रहा था और इसका वर्चस्व था दिल्ली में। फिरोज खिलजी क्या किया कि कैकुबाद को जैसे लकवा मारा तो अब तो वो राजा के तौर पे देखा जाए तो अब कोई काम ही नहीं करेगा। इसीलिए फिरोज खिलजी का इतना ज्यादा वर्चस्व था और ये कुछ राजा सुल्तान के बहुत करीब भी था। हुआ घटना कुछ ऐसा कि कैकुबाद को कमरा में बंद कर दिया गया और हुआ ये कि बोल दिया गया कि कैकुबाद मर गया। कैकुबाद क्या हो गया? पैरालिसिस मार दिया था, बोलता भी क्या? साम्राज्य में घोषणा कर दिया गया मर गया। और इसका एक बहुत ही छोटा बात करेंगे, इसका बेटा था कैकुबाद का, जिसका नाम था क्यूमरस। क्या नाम था? क्यूमरस या क्यूमर, क्यूमरस या फिर क्या था? क्यूमरस जो था, आपको याद रखना है, जो मात्र तीन साल का था। कितना साल का था? कैमूर या क्यूमरस, ये मात्र तीन साल का बालक था। और क्या किया गया, ध्यान से सुनिए, इस फिरोज खिलजी ने कैकुबाद को कमरा में कैद करके बोल दिया साम्राज्य में कि सुल्तान का हत्या हो गया, तबीयत बे मतलब मर गया तबीयत बिगड़ने के कारण, और उसका मात्र तीन वर्षीय पुत्र क्यूमर्स को गद्दी पे बैठा के सारा कहानी अपने हाथ में ले लिया। और फिरोज खिलजी कैकुबाद का क्या किया, सुनिए अच्छे से। फिरोज खिलजी क्या किया, कैकुबाद का जिस बेड पे सोया हुआ था उसी बेड पे उसको मार दिया गया और व्हाइट चादर में लपेट के इसी किलू गढ़ी नामक जो यमुना नदी के किनारे बसाया हुआ शहर था, इसी शहर ए नौ महल में सोया हुआ था। कैकुबाद, कैकुबाद को जो लकवा मारा था उसको और जान मार के फिरोज खिलजी क्या किया, सफेद चादर में लपेट के यमुना नदी में फेंक दिया।
यमुना नदी में क्या किया? और कहा जाता है इसको मारा भी नहीं था, ऐसे ही फेंक दिया था कैकुबाद को। और फिर किसको राजा घोषित कर दिया? क्यूमर्स को। देखते ही देखते देखते ही देखते फिरोज खिलजी को हर कोई जानने लगा था। और फिरोज खिलजी क्या किया? क्यूमर्स का हत्या कर दिया, जो मात्र तीन साल का बच्चा था। तीन साल के बच्चा का हत्या करके फिरोज खिलजी जो था, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, गुलाम वंश का अंत किया और दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश का क्या किया? इसे ही, इस घटना को खिलजी क्रांति कहते हैं। इस घटना को क्या कहते हैं? ये जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने क्यूमर्स की हत्या करके गद्दी प्राप्त किया, इसी को खिलजी क्रांति कहते। क्या समझ आया? बलबन का उत्तराधिकार समाप्त। अब आया फिरोज खिलजी। अब फिरोज खिलजी के बाद कौन आएगा? अरे कौन? और तब आएगी कौन? पद्मावती। कौन आने वाली है? कल जलालुद्दीन खिलजी। कल किसके बारे में बात करेंगे? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में कल बात होने वाला है। चलिए मिलते कल के क्लास में। Tata bye bye, take care. Recording चल रहा होगा, उसको ऑफ कर दो, रिकॉर्डिंग हुआ केवल।